लास्ट कंपैरिजन तो आपने देखा है Dimensity 8100 का। यहाँ से अब स्नैपड्रैगन के साथ भी मैं कंपैरिजन स्टार्ट कर रहा हूँ, तो कोई भी कंपैरिजन आप अगर आपको चाहिए Dimensity 7200 के साथ तो कमेंट जरूर कीजिएगा। आज का comparison Dimensity 7200 versus Snapdragon 888 है। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं Tech Room. सबसे पहले बात करेंगे बेसिक इन्फॉर्मेशन Dimensity Snapdragon की। यहाँ पे अनाउंस डेट में डायमेंसिटी अनाउंस किया गया था फरवरी 2023 में, स्नैपड्रैगन दिसंबर 2020 में। थोड़ा पुराना प्रोसेसर हो गया है, 3 साल पुराना प्रोसेसर लगभग है ये। एंड क्लास की बात की जाए तो मिड रेंज में आता है डायमेंसिटी स्नैपड्रैगन, एक फ्लैगशिप लेवल क्लास में आता है। फ्लैगशिप लेवल होने का मतलब इसमें आपको कुछ चीज़ें बेटर देखने को मिलेगी। कॉर्टेक्स ये सब तो बेटर रहने वाला है, लेकिन और भी चीज़ें बेटर देखने को मिलेंगी जो कि इंटरनल पार्ट्स होते हैं इसके। एंड मॉडल नंबर की बात करें तो डायमेंसिटी का मॉडल नंबर MT6886 है, स्नैपड्रैगन का SM8350 है। टीडीपी की बात किया तो दोनों ही यहाँ पे प्रोसेसर जो है 8 what base processor देखने को मिलेंगे, दोनों में हीटिंग का इशू देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी दोनों की काफ़ी अच्छी होने वाली है इस 8 वॉट को लेकर। बाकी कॉर्टेक्स फैब्रिकेशन ये सब पे भी डिपेंड करेगा, तो आगे देखते हैं। अब स्टार्ट करते हैं वीडियो आर्किटेक्चर के साथ। दोनों ही प्रोसेसर ऑक्टो कोर दिए गए हैं। यहाँ पे डायमेंसिटी में 2 कोर 2.8 कॉर्टेक्स A715 मिलेगा, 6 core 2 gigahertz clock Cortex A510 देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे स्नैपड्रैगन में मिलेगा first core 2.8 Cortex X1, 3 core 2.42 Cortex A78 and 4 core 1.8 Cortex A55। तो यहाँ पे जो कॉर्टेक्स X1 है वही मुझे लगता है अकेला काफ़ी है बाकी इधर Dimensity 7200 को हराने के लिए, मतलब डिफीट करने के लिए, क्योंकि कॉर्टेक्स X1 सच में काफ़ी पावरफुल आता है। स्नैपड्रैगन मतलब कोई भी आप लीजिए जो कि अपर रीजन्स में आते हैं जिसमें कॉर्टेक्स X1, X2 और X3 लगा हो, तो इसमें आपको काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी Cortex A78, A715, A710 ये सब के कंपेरिजन में। फ्रीक्वेंसी की बात करें तो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे जो डायमेंसिटी है 2800 मेगाहर्ट्ज़ के साथ आता है एंड 888 का 2840, तो फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस उतना नहीं है। फैब्रिकेशन की बात करें जिसका जितना स्मॉल होता है फैब्रिकेशन उतना बेटर होता है। तो जो डायमेंसिटी है 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है, स्नैपड्रैगन 5 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है। इस बार कंपटीशन काफ़ी आई है। लास्ट Dimensity 8100 में उसका फैब्रिकेशन 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी था, प्लस उसमें कॉर्टेक्स A78 भी नहीं था एंड TDP उसका 8 वॉट नहीं था। तो यहाँ पे इस बार कंपटीशन काफ़ी हाई है। Snapdragon 888 का जो आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा वो काफ़ी बेटर होगा। लास्ट में Antutu benchmark, 3D benchmark, Geekbench ये सब बताने वाला हूँ, तो देखिएगा जरूर। और बात करते हैं यहाँ पे इसके ग्राफिक सपोर्ट की, तो जो डायमेंसिटी इसमें मिलेगा Mali G610 MC4 का आर्किटेक्चर वॉल टू है। माली G610 अच्छा है, 4000 तक स्कोर करेगा, लेकिन एडनो 660 से नहीं। एडनो 660 काफ़ी पावरफुल एंड काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड है गेम्स के लिए। यहाँ पे इसका आर्किटेक्चर एडनो 600 है। एंड अब बात करी जाए इसके फ्रीक्वेंसी की, तो जो Dimensity 7200 है 1130 स्कोर करेगा, स्नैपड्रैगन 840 स्कोर करेगा। हाँ, फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी कम है, बट यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस एडनो 660 में बेटर देखने को मिलेगी। एंड अब बात की जाए इसके फ्लोटिंग पॉइंट्स की, तो जो डायमेंसिटी है वो 1000 तक क्लोज स्कोर करेगा एंड स्नैपड्रैगन का स्कोर 1720 स्कोर आएगा एंड ये काफ़ी हाई स्कोर है। इसका एक गीगा फ्लॉस भी बढ़ना मतलब बेटर परफॉर्मेंस देना हो जाता है।
एंड मेमोरी टाइप की बात करें तो मेमोरी टाइप में दोनों processor L P D D R five three thousand two hundred mega support करेंगे। U F S three point one का स्टोरेज दोनों ही रखते हैं। Gaming की बात की जाए तो Gaming में यहाँ पे काफ़ी मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। डायमेंसिटी सपोर्ट करेगा, मतलब Dimensity data Vivo V twenty seven से मैंने लिया है, स्नैपड्रैगन का I Q nine S E से लिया है। पबजी मोबाइल की बात करें तो यहाँ पे सिक्सटी नाइन्टी का सपोर्ट मिलेगा, ग्राफिक सपोर्ट एकदम डिफरेंस है। डायमेंसिटी में H D R ultra support दिया गया है, स्नैपड्रैगन में अल्ट्रा एच डी के साथ अल्ट्रा पे गेम चलती है। एंड कॉल ऑफ ड्यूटी में भी वही डिफरेंस देखने को मिलेगा, सिक्सटी सिक्सटी वेरी हाई के साथ वेरी हाई सपोर्ट मिलेगा डायमेंसिटी में, जबकि स्नैपड्रैगन में वेरी हाई के साथ मैक्स अनलॉक मिलता है। एंड अब बात करें इसके वीडियो कैप्चर की, वीडियो कैप्चर में भी स्नैपड्रैगन बेटर है, एट के थर्टी पे सपोर्ट करेगा, जबकि डायमेंसिटी में फोर के थर्टी पे का ऑप्शन दिया गया है। प्लेबैक भी ऐसी सेम है। एंड डिस्प्ले का भी मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा, स्नैपड्रैगन में है three thousand eight hundred fourteen to two thousand one hundred sixty pixels का मैक्सिमम डिस्प्ले सपोर्ट, डायमेंसिटी मिलता है one thousand nine hundred twenty into one thousand two hundred pixels. वैसे ये जो डिस्प्ले रेजोल्यूशन सपोर्ट है डिस्प्ले सपोर्ट के लिए है, not image support के लिए है। एंड यहाँ पे बात करें एनपीयू की, तो जो डायमेंसिटी इसमें मिलेगा मीडियाटेक एपीयू सिक्स फिफ्टी, स्नैपड्रैगन में हेक्सागन सेवन एटी। कनेक्टिविटी की बात करें तो दोनों प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट करेंगे। एंड यहाँ पे फोर जी सपोर्ट में L T K twenty one, L T K twenty two दिया गया है। ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री and five point two की टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। वाईफाई में वाईफाई सिक्स का सपोर्ट दोनों ही प्रोसेसर के साथ मिलता है। Benchmark score, Geekbench single core performance में जो डायमेंसिटी 850 तक स्कोर करके रह जाएगा, लेकिन 850 भी स्कोर काफ़ी बेटर स्कोर है बाकी सारे प्रोसेसर के कंपैरिजन में। एंड जो स्नैपड्रैगन है ये 1121 स्कोर करेगा। लास्ट में दिमाग में आया था Dimensity eight one eight one double zero के कंपेरिजन करते हुए कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का भी कंपेरिजन करना चाहिए, तो इसका स्कोर काफ़ी बेटर है। तो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट की एक क्लियर विनर है। तो अगर आपको कोई प्रोसेसर में डाउट है कि कौन सा प्रोसेसर बेटर है तो अभी बता रहा हूँ, ट्रिपल एट एक मच बेटर प्रोसेसर है सेवन टू डबल जीरो से। एंड मल्टी कोर की बात की जाए तो जो सेवन टू डबल जीरो है टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक स्कोर करेगा, वहीं ट्रिपल एट का score three thousand six hundred and eighty nine आता है, ये भी काफ़ी बेटर स्कोर है। अब बात करते हैं इसके Antutu बेंचमार्क स्कोर की, तो यहाँ पे जो डायमेंसिटी का स्कोर है सिक्स लाख तक आएगा। वैसे सिक्स लाख ये जो नंबर है काफ़ी हाई है। एंड अगर आपको मैं याद दिलाऊं कुछ बेसिक प्रोसेसर जैसे कि सिक्स नाइन्टी फाइव हो गया, सेवन टू डबल जीरो हो गया, एट जीरो टू जीरो हो गया, ये भी काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है, बट सिक्स लाख क्लोज नहीं कर पाते हैं। एंड यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन है वो एट लाख क्लोज स्कोर करेगा। एंड एट जीरो फाइव जीरो का स्कोर थोड़ा कम आता है, एट वन डबल जीरो का स्कोर जो है एट लाख तक क्लोज करता है। एंड यहाँ पे बात की जाए थ्री डी बेंचमार्क स्कोर की, डायमेंसिटी का स्कोर फोर थाउजेंड है, मान लीजिए टेन। एंड यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन है इसमें फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड and three मिलेगा, एडनो सिक्स सिक्सटी का सपोर्ट दिया गया है। कंक्लूजन बताता हूँ कि आपको कौन सा प्रोसेसर बाई करना चाहिए। देखिए सीपीयू परफॉर्मेंस की बात करें, डायमेंसिटी का स्कोर फिफ्टी सेवन है, फिफ्टी प्लस स्कोर गया, इसका मतलब आपकी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया आएगी। एंड यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन है इसका स्कोर सेवेंटी एट है, इसका स्कोर तो सेवेंटी प्लस गया है, सेवेंटी फाइव प्लस गया है, तो ये इसका परफॉर्मेंस आपको एक्सट्रीम हाई है। लेकिन अगर आपको एक मीडियम, नॉर्मल मीडियम और हाई तक जाना चाहें तो डायमेंसिटी एक अच्छा परफॉर्मेंस देगा। वहीं Gaming की बात की जाए तो डायमेंसिटी जो है फिफ्टी फाइव स्कोर करेगा, फिफ्टी प्लस स्कोर है। एंड स्नैपड्रैगन का स्कोर एटी टू है, इसमें आपको एक्सट्रीम Gaming का ऑप्शन दिया गया है, अल्ट्रा एच के साथ अल्ट्रा अनलॉक मिलता है।
एंड बैटरी लाइफ की बात की जाए तो बैटरी लाइफ में आपको 93 एंड 94 का स्कोर दिया गया है, मतलब एक 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी है एक 5 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी है, दोनों ही 8 वॉट हैं। हाँ, Snapdragon 888 थोड़ा हीट करता है and I think Dimensity 7200 भी हीट करता है। अब बात की जाए इसके Tech Room स्कोर की, तो जो Dimensity 7200 से मैं 63 देता हूँ, वहीं स्नैपड्रैगन को 81 स्कोर देता हूँ एंड ये काफ़ी पावरफुल है। देखिए अगर आपको पावरफुल प्रोसेसर चाहिए जो अगर आपको मिल रहा हो 888, वैसे ये दोनों ही का बजट डिफरेंस करेगा ज़रूर, तो अगर आपको पावरफुल प्रोसेसर चाहिए तो 888 एक अच्छा प्रोसेसर है एंड ये आपको काफ़ी पावरफुल एंड काफ़ी बेटर स्पेक्स प्रोवाइड करेगा। जबकि 7200 एक हाई इन क्लास प्रोसेसर है, इसमें आपको हाई इन टास्क देखने को मिलेंगे, बेटर गेमिंग देखने को मिल जाएगी, बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर है, 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है, फोर के थर्टी एफ unlock मिलता है। तो ये सब चीज़ें 7200 को बेटर बनाती हैं। अगर आप इन दोनों प्रोसेसर में से कोई भी प्रोसेसर बाई कर रहे हैं तो बताइएगा जरूर, ताकि और लोगों की भी हेल्प हो जाए। और ये वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जरूर, ताकि मेरी हेल्प हो जाए। Thanks for watching.